हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देख रहे हैं कि स्ट्रक्चर्स ऑफ मेगास्पोरेंजियम्स क्या होता है। ओके, तो आज हम क्या देख रहे हैं कि स्ट्रक्चर्स ऑफ Megasporangium, कि जो भी फीमेल गैमेटोफाइट्स होता है, जो भी फीमेल गैमेटोफाइट्स के अंदर आने वाली जो भी पिस्टिल्स, मेगास्पोरेंजियम्स और एम्ब्रियोसैक्स के बारे में हमने देखना है कि जो भी Megasporangium से ये क्या है, एक फीमेल गैमेटोफाइट्स का पार्ट है। ओके, तो इसे कहते हैं हम ओहुल। इसे क्या कहते हैं हम? ओहुल। ओके, ये प्रेजेंस क्या होता है? ये प्रेजेंस का होता है ओवरी के अंदर प्रेजेंस होता है। ये हमने डिफरेंशिएट्स पार्ट थ्री देख लिया अब तक कि ये जो भी कंडीशंस ये प्रेजेंस होती है कि for example stigma, okay, then style, then ovary, style, stigma और ओवरी। तो इस ओवरी के अंदर जाकर हमें पढ़ना है कि मेगास्पोरेंजियम्स क्या होता है, ओवल का स्ट्रक्चर्स प्रेजेंस क्या होता है, ये हमने आज पढ़ना है। तो इसके अंदर जो भी ओवरी के अंदर जो भी प्रेजेंस ये होता है ओवल। अगर इस ओवल को थोड़ा सा हमने अगर जूम कर लिया, जूम करके अगर हम देखते हैं कि अगर कोई भी चीज़ हमें विजुअलाइज करनी है, अगर रिजोल्यूशन अगर बढ़ाना है तो उसे क्या करना होता है, जूम ही करना होता है। तो इसे हम जूम कर रहे हैं अभी। तो जूम करते समय याद रखना है हमें हम पढ़ क्या रहे हैं, तो हम देख रहे हैं कि इस ओवरी के अंदर जो भी चीज़ प्रेजेंट है उसका नाम है ओवल, और उस ओवल का स्ट्रक्चर्स हम अभी निकाल रहे हैं। ओके, तो याद देखिए किस तरह से निकालना होता है स्ट्रक्चर्स। तो पहले हम निकालते हैं मिडल वन पार्ट्स जो भी कहलाता है एम्ब्रियो सैक्स। इस एम्ब्रियो सैक्स का जो भी आउटर वन पार्ट्स प्रेजेंट है इसे कहते हैं इंटीग्यूमेंट्स। इसे कहते हैं हम इंटीग्यूमेंट्स। ये हुआ इन साइड्स का इंटीग्यूमेंट्स। ओके, और इसके साइड में और एक प्रेजेंस होता है उसे कहते हैं आउटर इंटीग्यूमेंट्स। इसे क्या कहते हैं हम? Outer integument structures. Okay, ये हुआ इनर, ये हुआ आउटर। उसके बाद में भी एक कवरिंग्स जो भी वॉल्स होते हैं वो पूरा का पूरा का स्ट्रक्चर्स को क्या करते हैं, कवर अप करते हैं। और इस साइड्स में प्रेजेंस होता है एक छोटा सा हाइलम स्ट्रक्चर्स। ये हुआ हमारा कंप्लीट ओवल का स्ट्रक्चर्स। ओके, अब इस ओवल के स्ट्रक्चर्स में हम देखेंगे कि अटैचमेंट्स किस तरह से होती है। तो ये जो भी स्टार्क लाइक जो भी स्ट्रक्चर्स हमें दिख रहा है, ये क्या है, स्टार्क लाइक जो भी स्ट्रक्चर्स दिख रहा है हमें, इसे कहते हैं हम फ्यूनिकल। इसे क्या कहते हैं हम? फ्यूनिकल्स। इसे कहते हैं हम फ्यूनिकल स्ट्रक्चर्स। ओके, तो ये स्टार्क लाइक स्ट्रक्चर से ये किसे अटैच है? ये ओहुल को अटैच है, सॉरी ये प्लासेंटा से अटैच है। ओके, ये फ्यूनिकल किससे अटैच होता है? फिर ये प्लासेंटा से अटैच होता है। आपको देखना है कि ये ओवरी है, तो इस ओवरी के अंदर ये क्या है, एक ओहुल से, और इस ओहुल को ही हमने जूम करके इस तरह से निकाला है। तो ये अटैच किससे है? तो ये अटैच इस चीज को है। ये चीज कौन सी है? तो ये होता है प्लासेंटा।
ये क्या है? ये प्लासेंटा है। तो इस प्लासेंटा को अटैच करने वाली जो भी चीज है उसे कहते हैं हम funicle. It's look like parts for the stalk like structures. ये क्या है? अटैच विद द प्लासेंटा, मतलब फ्यूनिकल्स ये दोनों के बीच की दुआ है, किसकी? ओवुल्स और प्लासेंटा के बीच की जो भी दुआ है उसे कहते हैं हम फ्यूनिकल स्ट्रक्चर्स। उसे क्या कहते हैं? फ्यूनिकल स्ट्रक्चर। ये पूरे के पूरे ओवुल को, ये पूरे के पूरे एम्ब्रियो सैक को और फ्यूनिकल को अटैच किससे कराता है? प्लासेंटा से। उस चीज को कहते हैं हम हाइलम। उस चीज को क्या कहते हैं हम? हाइलम स्ट्रक्चर्स। मतलब ओवुल की पूरी की पूरी ये बॉडी है, ये पूरी की पूरी क्या है? ओवुल की body fuse with funicle with the help of hilum. Hilum ये दोनों के बीच का काम कर रहा है, किसके? ये ओवुल की पूरी की पूरी बॉडी है और ये यहाँ पे फ्यूनिकल से, इस दोनों को अटैच करने का काम किसका है? फिर हाइलम का है। इसके बाद में नंबर आता है इस चीज का, किसका? These are the outer and these are the inner. ये दोनों के दोनों क्या है? इंटीग्यूमेंट है। ओके, ये दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे? इंटीग्यूमेंट्स है। ओके, ये दोनों के दोनों क्या है? इंटीग्यूमेंट्स का स्ट्रक्चर है। अब इस इंटीग्यूमेंट का स्ट्रक्चर, ये फंक्शंस बाद में देख, देख लेंगे हम। आउटर और इनर दोनों के दोनों चीजें हो गई। इसके बाद में आता है इसका नंबर, इसे कहते हैं एम्ब्रियो सैक। इसे कहते हैं हम एम्ब्रियो सैक्स। इस एम्ब्रियो सैक के अंदर प्रेजेंस क्या होता है वो भी हमें देखना होता है। ओके, तो इसके अंदर प्रेजेंस होते हैं थ्री सेल्स इधर और थ्री सेल्स इस साइड्स में प्रेजेंस होती है। ओके, बीच में भी दो सेल प्रेजेंस होती है। ओके, तो इस थ्री सेल्स को मिलाकर बोलते हैं थ्री एंटीपोडल सेल, और इस बीच वाले दो टू पोलार न्यूक्लियाई, ये दोनों साइड्स के जो भी सेल्स है, ये सेल और ये सेल, इस दोनों सेल को मिलाकर कहते हैं सिनर्जिड्स। मतलब कितने सिनर्जिड्स इसके अंदर? टू सिनर्जिड्स, और एक इसके अंदर प्रेजेंस होता है एक सेल। इस दोनों को मिलाकर बोलते हैं एक एपरेटस। इसे क्या कहते हैं हम? एक एपरेटस स्ट्रक्चर्स। अब इस एंड को और इस एंड को कुछ तो डिफरेंशिएट्स किया होगा, तो इस डिफरेंशिएट्स करने के लिए इस जिस साइड में प्रेजेंट्स होता है एक एपरेटस, उस साइड को हम कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड, माइक्रोपाइलर एंड। ओके, और इसके अपोजिट वाला जो भी एंड्स होता है, इस एंड को कहते हैं हम चलाजल एंड।
उस एंड को क्या कहते हैं हम? चेलाजल एंड। और इस पूरे गैप में जो भी प्रेजेंट है उस सेल्स को कहते हैं हम सेंट्रल सेल। उसे क्या कहते हैं हम? Central cell. इस तरह से ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर्स जो भी किसका है, मेगास्पोरेंजियम्स यानी ओवल का स्ट्रक्चर्स यहाँ पे प्रेजेंट्स होता है। अब देखते हैं कि इस सेल्स के अंदर कि जो भी इंटेग्यूमेंट्स है, जो भी इंटेग्यूमेंट्स के जो भी वॉल्स है, इस वॉल्स के अंदर मास ऑफ सेल प्रेजेंट्स है। इस कहा गया इंटेग्यूमेंट्स, इंटेग्यूमेंट्स के अंदर जो भी मास ऑफ सेल्स है, इनक्लोज, इनक्लोज किसके? इंटेग्यूमेंट के इनक्लोज क्या प्रेजेंट्स है? मास ऑफ सेल। और उस मास ऑफ सेल का नाम है न्यूसेलस। उसका नाम क्या होता है? न्यूसेलस उसका नाम होता है। क्यों न्यूसेलस प्रेजेंट्स है? क्योंकि न्यूसेलस के अंदर प्रेजेंट्स होता है अबंडेंट रिजर्व। अब रिजर्व तो क्या होगा? फूड मटेरियल ही होगा, रिजर्व फूड मटेरियल। किसके लिए ये न्यूसेलस बचा के रखती होगी? अबंडेंट जो भी है क्या रिजर्व फूड मटेरियल से, वो इसीलिए बचाती होगी क्योंकि ये जो भी एम्ब्रियो सैक है, इस एम्ब्रियो सैक की डेवलपमेंट अच्छी तरह से हो जाए, इसीलिए इसके साइड्स में प्रेजेंट्स होती है न्यूसेलस सेल्स। और इस न्यूसेलस सेल्स के अंदर अबंडेंट फूड मटेरियल्स प्रेजेंट्स होती है। ये हुआ उसका फंक्शंस जो भी न्यूसेलस का है। आगे जाकर हम देखेंगे न्यूसेलस से डेवलपमेंट्स क्या होगी, मेगास्पोर डेवलपमेंट होने वाली कैसे होगी, क्या होगी, वो देखेंगे आगे जाकर। पहले तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे फ्यूनिकल का काम क्या है। तो funicles is stalk like structures कि जो अटैचमेंट्स कराता है उसके प्लासेंटा को, ये आपको याद रखना है। ये अटैच किसे कराता है? प्लासेंटा को। It's a stalk like structures. अगर इसका बेसल पार्ट्स कौन सा होता तो ये फ्यूनिकल से, it's look like part stalk like structure. Funicle और ये पूरे की पूरी ओहुल की जो भी बॉडी है, इन दोनों को मिलाने का काम करता है हाइलम। इन दोनों को मिलाने का काम किसका है? ये हाइलम का काम। अब आगे जाकर देखते हैं कि ये भाई साहब आए और ये भाई साहब आए, इस भाई साहब का नाम है आउटर और इनर इंटीग्यूमेंट्स। आउटर और इनर इंटीग्यूमेंट्स है। तो इंटीग्यूमेंट्स का काम क्या है फिर? प्रोटेक्शन। इसका काम क्या है? प्रोटेक्शंस प्रोवाइड करना। प्रोटेक्शंस प्रोवाइड किसे कर रहे हैं? प्रोटेक्शंस फॉर किसे कर रहे हैं? किसे प्रोवाइड कर रहा है? प्रोवाइड प्रोटेक्शंस प्रोवाइड किसे कर रहा है? एम्ब्रियो सैक को।
ये प्रोवाइड कैसे कर रहा है एम्ब्रियो सैक को, ये क्या कर रहा है, न्यूट्रिशंस और ये प्रोटेक्शंस भी प्रोवाइड करने का काम करता है। इसके अंदर जो भी मास ऑफ सेल्स है, तो मास ऑफ सेल्स के अंदर प्रेजेंस क्या होता है, abundant reserve of food materials होता है। और ये abundant reserve of food materials it's a development parts for the embryo sac के लिए होता है। उसके बाद में हम देख रहे हैं कि जो भी एम्ब्रियो सैक का स्ट्रक्चर है, इस एम्ब्रियो सैक्स में डेवलप होने वाली जितनी भी सेल्स है वो सेल्स आगे जाकर कैसे फॉर्म हुई, उसकी डिविजन किस तरह से होगी, ये भी देखना है। तो इस एम्ब्रियो सैक के अंदर प्रेजेंट्स क्या क्या होता है कि these are the structure parts for the antipodal cell and these are the structure parts for the three, uh, sorry, two synergids और एक एग सेल्स होती है। अब देखना है कि ये आई कहाँ से, जो भी इतनी सेल्स दिख रही है सेल्स आई कहाँ से, इसके लिए हमें देखना पड़ेगा डेवलपमेंट किस तरह से होता है फीमेल गैमेटोफाइट्स का। पहले तो एक चीज़ पढ़नी है हमें कि ये स्ट्रक्चर्स हमने देख लिया कि जो भी मेगास्पोरेंजियम्स का है, स्ट्रक्चर्स ऑफ ओवुल का है, इसके अंदर कोई डाउट होगा तो आप बता सकते हो। Then megasporangiums के बाद में हमें देखना है कि Megasporogenesis कैसे होता है। जैसे हमने माइक्रोस्पोरोजेनेसिस पढ़ा था, उसी तरह से हमें देखना है कि Megasporogenesis किस तरह से होता है, कि जो भी डेवलपमेंट के लिए मेगास्पोर किस तरह से आने वाला है वो भी हमें देखना है। ये हुआ Megasporangium. Megasporangiums यानी ओवुल्स, और ओवुल्स में हमने जो भी चीज़ें देख ली it's a female gametophyte structures. Okay, तो हम देख रहे हैं Megasporogenesis. ओके, Megasporogenesis जिसे हमने माइक्रोस्पोरोजेनेसिस देखा था, उसी तरह से हम क्या देख रहे हैं, Megasporogenesis. ओके, ये क्या है, Megasporogenesis है। तो Megasporogenesis के बारे में हम देखेंगे कि फॉर्मेशंस कैसे होता है मेगास्पोर। ओके, तो मेगास्पोर ये जो भी प्रोसेस है, the process जो भी फॉर्मेशंस के लिए होती है, तो जो भी फॉर्मेशंस होता है, so formation of megaspore, okay, the formations of megaspore from किससे होगा ये, मेगास्पोर मदर सेल से होगा। मेगास्पोर मदर सेल, इसे कहते हैं एम एम सी। ओके, तो ये फॉर्मेशंस क्या हो रहा है, फॉर्मेशंस ऑफ द मेगास्पोर किससे फॉर्म, किससे फॉर्म हो रहा है, मेगास्पोर मदर सेल से फॉर्म हो रहा है। और इस पार्ट्स को हम कहते हैं it's called as, called as megaspore Megasporogenesis, इसे क्या कहते हैं हम? Megasporogenesis कहते हैं। अब जो भी मेगास्पोर मदर सेल्स है, ये मेगास्पोर मदर सेल्स ये डिविजन्स करेगी। Again these are the undergo divisions. अब जो भी डिविजन्स ये कर रही है तो ये डिविजन्स फिर से करेगी मियोटिक डिविजन्स। ये डिविजन्स किस तरह से करेगी? मियोटिक डिविजन्स करेगी। मियोटिक डिविजन्स मीन्स एक सेल से कितने सेल फॉर्मेशंस हो गए यहाँ पे? 4 सेल। मतलब इसे क्या कहते हैं हम? टेट्राड कंडीशंस। इसे कौन से कंडीशंस कहेंगे हम? टेट्राड कंडीशंस इसे कहते हैं। मियोसिस प्रोड्यूस, अगर ये अंडरग्रोथ डिविजन्स करेंगे मियोटिक डिवीजन से तो प्रोड्यूस 4 मेगास्पोर। ओके, प्रोड्यूस कितने स्पोर हो गए? 4 मेगास्पोर इसके फॉर्मेशंस होने चाहिए। तो ये हुआ Megasporogenesis किसे कहेंगे? तो Megasporogenesis is a parts कि जो भी न्यूसेलस है तो न्यूसेलस से फॉर्मेशंस क्या हो रहे हैं? मेगास्पोर मदर सेल फॉर्मेशंस हो रहे हैं, क्योंकि न्यूसेलस का फंक्शन से क्या होता है? क्या होता है? मेगास्पोर मदर सेल्स होता है। कि देखते हैं कि जो भी ये सेल्स है तो इस सेल्स के अंदर पूरे के पूरे क्या होते हैं? मेगास्पोर। ये सेल के अंदर प्रेजेंट्स क्या होते हैं? मेगास्पोर। और इसके आउटर वॉल जो भी प्रेजेंट्स है इसे कहते हैं हम न्यूसेलस। इसे क्या कहते हैं हम? न्यूसेलस कहते हैं। अब जो भी मेगास्पोर फॉर्मेशंस जो भी हो रही है तो इससे क्या होगी? डिविजन्स हो रही। ये सिंगल सिंगल इसके अंदर प्रेजेंस क्या है? ये मेगास्पोर से। तो इस मेगास्पोर से डिविजन्स मतलब ये जो भी न्यूसेलस सेल्स से डिविजन्स क्या हो रही है? मेगास्पोर मदर सेल, उसका फंक्शन होगा, फंक्शन ही है, उसके डिविजन्स होकर ये फॉर्मेशंस क्या करती है? फिर ये टेट्राड फॉर्मेशंस करेगी। ओके, ये क्या करेगी? 1 2 3 4, ये 4 टेट्राड मेगास्पोर फॉर्मेशंस कर दे। ये क्या एक एक मेगास्पोर है, ये पूरे के पूरे क्या है? 4 नंबर में ये मेगास्पोर फॉर्मेशंस हो गए। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि Megasporogenesis क्या होता है। The process of megasporogenesis, the formations of the megaspore from the megaspore mother cell से फॉर्मेशंस हो रहे हैं, इसे कहते हैं हम Megasporogenesis. और उस Megasporogenesis के अंदर जो भी डिविजन्स हो रही है वो डिविजन्स कौन सी हो रही है? मियोटिक डिविजन्स वहाँ पे हो रही है। और उस मियोटिक डिवीजन से प्रोड्यूस क्या हो रहे हैं? 4 मेगास्पोर यानी टेट्राड मेगास्पोर फॉर्मेशंस हो रहे हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं कि Megasporogenesis. इससे पहले हमने मेल गैमेटोफाइट्स में देखा था कि जो भी पोलन ग्रेन्स था, जो भी स्पोरोजेनस टिश्यूज थी, उसका फंक्शंस भी था एम एम सी मतलब माइक पोलन सॉरी पीएमसी था, पोलन मदर सेल्स था। उस पोलन मदर सेल्स के अंदर भी डिविजन्स हुई थी, मियोटिक डिविजन्स हुई थी। उस मियोटिक डिविजन्स के वजह से टेट्राड पोलन ग्रेन फॉर्मेशंस हुए थे। यहाँ पे फोर मतलब टेट्राड मेगास्पोर फॉर्मेशंस हो रहे, ये सॉरी ये फीमेल के कंडीशंस में था, वो मेल के कंडीशंस में था। याद अपने को ये रखना है कि जो भी आने वाले जो भी कंडीशंस है, टेट्राड कंडीशंस है, तो ये कंडीशंस आएंगे हैप्लॉइड कंडीशंस। ये कंडीशंस एन नंबर में आएगी, तो ये कंडीशंस क्या आएगी, हैप्लॉइड कंडीशंस। जिससे ये डिविजन्स हो रही है तो ये कौन सी होगी, इट्स अ हैप्लॉइड कंडीशंस। ये कंडीशन जो भी प्लॉइडी लेवल्स होगी, जिससे डिवाइड हो रहा है, जिससे ये डिवाइड हो रहा है, उसकी कंडीशंस हमेशा क्या रहेगी, डिप्लॉइड कंडीशंस रहेगी। लेकिन ये जिसके बाद में डिवाइड होने के बाद में इसकी कंडीशंस कौन सी आएंगी, इट्स हैप्लॉइड कंडीशन, जो भी प्लॉइडी के बारे में आता है। इसके बाद में हमें देखना है कि जो भी Megasporogenesis होने के बाद में ये एक बार अगर ये डिवाइड्स हो गया, ये मेगास्पोर एक बार ये टेट्राड कंडीशंस में आता है, तो थोड़ा सा एक ओवरव्यू सिंपल सा देख लेंगे। तो ये मेगास्पोर्स कितने नंबर में आते हैं इसके अंदर, फोर इन नंबर में आते हैं, फोर मेगास्पोर, फोर मेगास्पोर इसके आते हैं। इसके अंदर आने के बाद में ये थ्री डीजनरेट्स होती है, ये क्या होती है, थ्री डीजनरेट्स होगी। ओके, ये तीन डीजनरेट्स अगर होती है तो इसके अंदर एक सिंगल क्या आएगा, मेगास्पोर आएगा। इसके अंदर थ्री डीजनरेट्स होने के बाद में बचा एक, एक क्या होता है, वो फंक्शनल होता है। ये क्या होता है आगे जाकर, ये यही एक फंक्शनल्स होता है, और ये एक फंक्शनल ही आगे जाकर एम्ब्रियो सैक के अंदर होने वाली जितनी भी एट न्यूक्लियाई का जो भी स्ट्रक्चर है वो एक हमेशा फॉर्मेशंस करने में हेल्प करता है। तो ये याद रखना ये है कि चार टेट्राड मेगास्पोर फॉर्मेशंस होते हैं, उस चार टेट्राड मेगास्पोर फॉर्मेशंस होने के बाद में उसमें से तीन मेगास्पोर ये डीजनरेट होते, बचता है एक मेगास्पोर, और वो एक ही मेगास्पोर आगे जाकर Female development का काम करता है। तो जो भी एक सिंगल मेगास्पोर से, उस सिंगल मेगास्पोर से कैसे डेवलपमेंट्स होता है फीमेल गैमेटोफाइट्स का, वो हमें अभी देखना है। ओके, तो हम देख रहे हैं अभी कि फीमेल गैमेटोफाइट्स, ओके, क्या देख रहे हैं हम, फीमेल गैमेटोफाइट।
गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट किस तरह से होता है फीमेल गैमेटोफाइट्स का डेवलपमेंट, वो देखते हैं। अब देखना है कि फीमेल गैमेटोफाइट्स के अंदर कि जो भी सिंगल मेगास्पोर्स क्या है इसके अंदर डेवलपमेंट्स कर रहा है, क्या एक सिंगल मेगास्पोर है। अगर सिंगल मेगास्पोर डेवलप कर रहा है, डेवलप कर रहा है, ओके, डेवलप पूरा का पूरा एम्ब्रियो सैक करेगा, एम्ब्रियो सैक करेगा। अगर सिंगल मेगास्पोर्स है तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं कि मोनोस्पोरिक कंडीशन। इस कंडीशंस को क्या कहते हैं हम? मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। मोनो एक सिंगल, स्पोरिक मेगास्पोर, मतलब सिंगल स्पोर अगर एक ही डेवलपमेंट कर रहा है तो उसे कहते हैं monosporic development. Now most of angiosperm में मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट ही होते हैं, कुछ कुछ स्पीसीज ऐसी भी होते हैं कि पॉली या मल्टी स्पोरिक कंडीशंस भी उसके अंदर डेवलपमेंट्स होती है। अब हम देखते हैं कि जो भी कंडीशन मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट देखी कि अदर जो भी प्लांट्स है वो तीन तीन स्पोर भी उसके अंदर प्रेजेंट्स होते हैं, एक्सेप्शंस भी है कुछ अभी। तो हम देख रहे हैं कि जो भी फंक्शनल मेगास्पोर्स है तो फंक्शनल मेगास्पोर्स की जो भी डेवलपमेंट्स हो रहा है तो first it's a nucleus are the divided parts for the mitotically. तो हम देख रहे हैं कि ये एक सिंगल पहले क्या होगा, एक मेगास्पोर्स होगा, ओके। ये सिंगल मेगास्पोर फर्स्ट जो भी डिवाइड्स कर रहा है ये फर्स्ट डिवीजन से उसके, ओके, फर्स्ट डिवीजन करेगा वो माइटोटिकली। अब माइटोटिकली करेगा तो एक सेल से कितने सेल फॉर्मेशंस हो गए, दो सेल्स फॉर्मेशंस हो गए, मतलब एक सेल से फॉर्मेशंस कितने हो गए इसके अंदर, दो सेल। अब ये सेल फॉर्मेशंस कर रहा है तो ये इसके अंदर होने वाली चीजें उसे क्या कहेंगे हम, न्यूक्लिएट कंडीशन। इसे क्या कहेंगे हम, न्यूक्लिएट कंडीशंस कहेंगे। मतलब ये क्या न्यूक्लियस हुआ, ये न्यूक्लियर हुआ। अब इससे माइटोटिकली डिवीजन फिर से एक डिवीजन होती है, ये सेकंड डिवीजन सेकंड, इससे फॉर्मेशंस हो गए एक से दो, इस एक से दो फॉर्मेशंस हो गए सेकंड डिवीजन। उसके बाद में थर्ड वन डिवीजन हो गए, उससे फॉर्मेशंस होगा अगेन, ये दो से कितने हो गए फिर माइटोटिकली चार फॉर्मेशंस हो गए, इस दो से कितने फॉर्मेशंस हुए, चार। और ये पूरे के पूरे ये सेल्स जो भी दिख रहे हैं it's a two nucleate conditions, four nucleate conditions and eight nucleate condition, okay, two four eight, और ये सिंगल न्यूक्लिएट कंडीशन।
ओके, तो ये थ्री टाइम्स इसके अंदर क्या हुई है, न्यूक्लियर डिविजन्स हुई है। अब जो भी डिविजन्स हुई वो इंपॉर्टेंट से कि वो डिविजन्स कैसे होते हैं, माइटोटिकली डिविजन्स होती, मतलब एक सेल से चार सेल फॉर्मेशंस होना। अब हमने जो भी ये सिंगल मेगास्पोर्स देखा था, ये सिंगल मेगास्पोर्स के पहले की जो ये फोर टेट्राड फॉर्मेशंस हुआ था तब जाकर वो मियोटिक डिविजन्स थी, लेकिन हम देख रहे कि यहाँ पे जो भी माइटोटिकली डिविजन्स हो रही है। अब देखना यह है कि जो भी ये एम्ब्रियो सैक है, ये पूरी की पूरी क्या है, ये एम्ब्रियो सैक है। जो भी हमने ओवल्स देखा था वो उस ओवल के अंदर जो कि इंटीग्यूमेंट्स के अंदर वाली जो भी चीज़ थी वो क्या थी, एक एम्ब्रियो सैक थी। अब ये एट न्यूक्लियर स्टेज जो भी फॉर्मेशंस हुआ है आफ्टर मियोटिक डिविजन्स, तो ये डिविजन्स एक याद रखना है आपको, ये डिवीजन स्ट्रिक्टली है, ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। ये स्ट्रिक्टली होती है free nuclear divisions, it is strictly free nuclear divisions. Strictly free nuclear divisions मतलब क्या कि cell wall not immediately form, मतलब जो भी सेल वॉल है उस न्यूक्लियस के आउटसाइड में इमीडिएटली फॉर्म नहीं होगा, उसके लिए टाइम लगेगा, उसे कहते हैं हम new free nuclear divisions. Okay, means not immediately form parts for the cell wall, इसे कहते हैं न्यूक्लियर डिविजन्स। और ये इंपॉर्टेंट से याद रखना है आपने। अब एक बार अगर ये यहाँ पे एट न्यूक्लियर स्टेज अगर आती है तो एट न्यूक्लियर स्टेज आने के बाद में ये इसमें से जो भी थ्री न्यूक्लियर कंडीशन है और इसमें से जो भी थ्री न्यूक्लियर कंडीशन है वो कहाँ पे जाएंगे, वो जाएंगे उसके ऑपोजिट साइड्स पे, क्या जाएंगे वो पोल्स पे रिपेल हो जाएंगे। उससे क्या हो जाएंगे, वो रिपेल हो जाएंगे। मतलब कंडीशंस कुछ इस तरह से आ सकती है जो भी एम्ब्रियो सैक के, ये दो न्यूक्लियर सेंट्रल में आ जाएंगे। ओके, ये टू न्यूक्लियर क्या आ जाएंगे, सेंट्रल पे आ जाएंगे, मतलब ये टू न्यूक्लियर कहाँ पे आ जाएंगे, सेंट्रल पे। तो ले आएंगे हम पहले उसे, ये टू न्यूक्लियर आ गए, ये टू न्यूक्लियर आ गए। ओके, ये टू न्यूक्लियर कहाँ आए, सेंट्रल पे। बाकी तीन न्यूक्लियर यहाँ पे आएंगे, वो यहाँ पे आ गए। ओके, ये तीन उधर गए और बाकी इस बचे हुए को यहाँ पे लाना है हमें, एक यहाँ पे आ जाएगी, एक यहाँ पे आ जाएगी, बची एक यहाँ पे आ जाएगी। इस तरह से इसका क्या हो जाता है, डिफरेंशिएट्स स्ट्रक्चर्स हो जाता है और यहाँ पे एक सेंट्रल सेल आ जाती है। ओके, तो इस तरह से हमने देखा कि जो भी सेल का जो भी स्ट्रक्चर्स है वो इस तरह से डिफरेंशिएट्स हो जाएगा। इन तीनों सेल्स को हम कहेंगे एंटीपोडल सेल, जो भी हमने देखा। ये आई टू पोलार न्यूक्लियाई, इसके बाद में ये टू साइड्स क्या आती है, सिनर्जिड्स। बीच वाला जो भी होता है उसे कहते हैं हम एग सेल, और ये पूरे बनाकर एग्स एपरेटस भी कहते हैं, एग्स एपरेटस। ओके, इसे कहते हैं हम एग एपरेटस। ये हुई एम्ब्रियो सैक जो भी हमें चाहिए थी। अब एम्ब्रियो सैक के अंदर जो भी स्टेज आई वो कहाँ से आई, एक सिंगल मेगास्पोर से आई, और इस सिंगल मेगास्पोर से फॉर्मेशन होकर इसके अंदर इतने नंबर में क्या आई, न्यूक्लिएट कंडीशंस आई। तो इसे कहेंगे हम सेंट्रल सेल। आई याद में? ओके, तो ये रहा इस तरह का कंडीशंस। तो इस फेमस जो भी स्टेज है उसको कहते हैं हम eight nucleate conditions, eight nuclei and seven cell stage. आठों के आठ क्या थे, न्यूक्लियाई थे। ये दोनों मिलाकर एक सिंपल कंडीशंस आ गए, तीन और तीन छः, और बीच में के एक सेल की, सॉरी एक न्यूक्लियाई कहने से तो अच्छा है, यहाँ पे एक सेंट्रल सेल आ गई। इस तरह से सेवन सेल और एट न्यूक्लियाई का स्ट्रक्चर जो भी मोस्ट ऑफ एंजियोस्पर्म स्ट्रक्चर्स में कॉमन है, कॉमन पाया जाता है कि जो भी फीमेल गैमेटोफाइट का स्ट्रक्चर्स होता है। इस तरह से हमने देखा कि जो भी फीमेल गैमेटोफाइट से डेवलपमेंट्स किस तरह से सिंगल मेगास्पोर अगर डेवलप होता है एम्ब्रियो सैक के अंदर, कि उसे कहते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट में याद रखना है एक जो भी टेट्राड कंडीशंस में जो भी मियोटिकली फॉर्मेशंस हुए थे उसमें का एक फंक्शनल था, उस फंक्शनल ने क्या किया था कि जो भी न्यूसेलस या डिविजन्स कर कर एक से दो सेल फॉर्मेशंस की, मतलब उसे कहते हैं रिडक्शनल माइटोटिकली डिविजन्स की। जो भी माइटोटिक डिविजन्स करने के बाद में टू सेल से सेकंड डिविजन्स माइटोटिकल डिविजन्स हुई, उससे फॉर्मेशंस हुई फोर सेल। फोर सेल कहने से अच्छा है कि न्यूक्लियर फॉर्मेशंस हुई, फोर से एट न्यूक्लियर फॉर्मेशंस हुई। After eight nuclear formations there are the three nuclear and these are the three nuclear repel to opposite pole. ये थ्री इस पे आ गई, थ्री इस पे आ गई और बची दो न्यूक्लियर ये सेंट्रल लोकेटेड हो गई। यहाँ पे आने के बाद में three outer sides antipodal cell, three lower sides anti, uh, sorry central, two synergids और बीच में का एक, एक सेल। अब इसका कंडीशंस में थोड़ा सा फंक्शनल देख लेंगे कि क्या क्या है कि central cell again these are the provided parts for nutritions to the after fertilization to developments of the zygote. Okay, development zygote के करने के लिए न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करेगी। अब बचा दो सिनर्जिड्स, दो साइड के जो भी सिनर्जिड्स है, इस सिनर्जिड्स का काम ये होता है at that time these are the pollen tube its penetrations in our styles to ovary. मतलब जब वो पेनिट्रेशंस करके यहाँ पे पोलन ट्यूब आएगी तो सिनर्जिड का काम क्या है कि बस्ट होकर उस पोलन ट्यूब को अंदर आने देने का काम किसका होगा, तो इस सिनर्जिड का काम होता है। नेक्स्ट वन, जो भी एग्स है तो एग्स का काम क्या होता, काम क्या होगा, तो इसका काम सिंपल है, फर्टिलाइजेशन करना। At that time these are the penetrations to the pollen tube inside to the embryo sac. उसमें से पोलन, सॉरी, जो भी मेल गैमेट्स है वो उसमें से एक मेल गैमेट्स इसे फ्यूज हो जाएगा, ये फर्स्ट फर्टिलाइजेशन होगा, उसके बाद में नेक्स्ट फर्टिलाइजेशन यह होगा। ये तो हुआ एग्स का काम। उसके बाद में ये न्यूक्लियर है तो nuclei attach to the second male gametes, उससे सेकंड फर्टिलाइजेशन होगा, मतलब ये भी फर्टिलाइजेशन में यूज आएगा। बच्चे एंटीपोडल सेल, तो एंटीपोडल सेल का काम यही होता है कि जो भी न्यूट्रिशंस इसको लगे तो ये प्रोवाइड करने का काम करेगी एंटीपोडल सेल आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो इस तरह से हमने ये देख लिया कि स्ट्रक्चर्स किस तरह से होता है, एम्ब्रियो सैक्स क्या होता है, फीमेल गैमेटोफाइट्स डेवलपमेंट्स क्या होती है, गायनोशियम्स का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर्स हमने देख लिया। आगे हम देखेंगे पॉलिनेशंस किस तरह से होता है, क्योंकि पॉलिनेशंस क्यों देखेंगे, क्योंकि मेल डेवलपमेंट्स हमने कर लिया है, पूरा का पूरा पोलन का स्ट्रक्चर्स पढ़ लिया, उसके अंदर vegetative two male gametes formations कर दिए, जो भी जनरेटिव सेल्स का डिविजन्स माइटोटिकल डिविजन्स करके हमने एक से दो मेल गैमेट फॉर्मेशंस कर लिए, थ्री सेल स्टेज देखी थी हमने, एक वेजिटेटिव सेल और दो मेल गैमेट सेल, इस तरह से हमने थ्री सेल देखी थी, वो मेल गैमेटोफाइट्स डेवलपमेंट देख लिया था। ये देख रहे थे हम फीमेल गैमेटोफाइट्स डेवलपमेंट, और इस फीमेल गैमेटोफाइट्स डेवलपमेंट भी आज कंप्लीट हो गया। पिस्टिल किसे कहेंगे, पिस्टिल के थ्री पार्ट्स कौन से, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। स्टिग्मा का काम जो भी लैंड प्लेटफॉर्म से इसके लिए पोलन ग्रेन के लिए, स्टाइल का काम penetration of the pollen tubes के लिए था। ओवरी थी, उस ओवरी के अंदर ओवल्स था, मेगास्पोरेंजियम्स का उसे, उस मेगास्पोरेंजियम्स की जो भी ओवेरियन कैविटी थी, उस कैविटी के अंदर जो भी ओवल्स बचा था, उस ओवल्स को अटैच किससे था, तो वो था प्लासेंटा से था। ओके, तो ये आपको याद रखना है। उस ओवल के अंदर एम्ब्रियो जो भी स्ट्रक्चर्स है, एम्ब्रियो सैक्स क्या है, इंटीग्यूमेंट्स क्या है, हाइलम्स क्या है, फ्यूनिकल्स क्या है, एंटीपोडल सेल्स क्या है, पोलर न्यूक्लियर क्या है, एग्स एपरेटस क्या है, सिनर्जिड्स क्या है, ये सभी की चीज़ें आपको याद रखनी है। ये डिविजन्स हुई तो कौन सी डिविजन्स हुई, सो ये डिविजन्स हुई माइटोटिकल डिविजन्स हुई, थ्री फ्री न्यूक्लियर डिविजन्स हुई, these are strictly free nuclear divisions, means these are the not immediately form parts for the cell wall to the outsides to the nuclei structures. तो इस तरह से ये हमने आज देख लिया। बाकी हम पॉलिनेशंस वो नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you.